मुझे इतनी शक्ति देना कि मैं यहाँ पर जो भी बच्चा दिल्ली का कट ऑफ देखना आया है उसको मैं सही तरीके से एनालिसिस करके उसको कट ऑफ बता पाऊँ। वीडियो चालू हो गया क्या? वीडियो चालू होगा? सॉरी सॉरी दोस्तों, सॉरी दोस्तों, ये मैं इसलिए करता हूँ दोस्तों ताकि मैं आप सब लोगों को यहाँ पे कट ऑफ अच्छी तरह बता पाऊँ। तो आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है, चाहे आप लोगों ने आप लोगों को अब तक का यूट्यूब पे ऐसा वीडियो नहीं मिलेगा दोस्तों, क्योंकि आप लोगों को लगता क्या है, पहले इस वीडियो में बता देता हूँ मैं क्या क्या किस किस के बारे में हम लोग जानकारी जुटाएंगे। यहाँ पे हम लोग रैंक आईक्यू के बारे में देखेंगे कि रैंक आईक्यू में आप लोगों को अपने रैंक आईक्यू कैसे चेक करना है। साथ ही यहाँ पे देखेंगे आंसर की के बाद में क्या माहौल बन चुका है, आंसर की के बाद में क्या माहौल बन चुका है। आंसर की के बाद में जो बच्चा 80 नंबर बोल रहा था आज वो 40 और 50 पे आ चुका है, वो भी मैं यहाँ पे इस वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा। इसी के साथ ही सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है आप लोगों का, जो नॉर्दर्न रेलवे आता है वो टफ जोन में आता है। अगर टफ जोन में आता है ये, तो टफ जोन में आने की वजह से यहाँ पे जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन तो अलग बात है, परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन तो अलग बात है, क्योंकि यहाँ पे टफ जोन में आता है ना तो इसका कट ऑफ कितना ज़्यादा जा सकता है। और परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा जब रेलवे इसमें फॉर्मूला लगाएगा परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन में, तो ये ये आप लोगों के यदि फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ है, सेकंड शिफ्ट में पेपर हुआ है, थर्ड शिफ्ट में पेपर हुआ है, अगर कोई शिफ्ट बहुत ही ज़्यादा कठिन आई है तो उसका परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन में कितना मार्क्स बढ़ेगा। इसी के साथ में टोटल वैकेंसी देखेंगे और हम यहाँ पे ये भी देखने की कोशिश करेंगे आखिरकार आप लोगों के यहाँ पे जब दिल्ली की ऑफिशियल वेबसाइट खोलोगे ना आप लोग यहाँ पे एक छोटे से अपडेट के बारे में बताऊंगा। और यहाँ पे एक और सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट निकल के आएगा, वो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट निकल के आएगा आप लोगों को यहाँ पे जब आप लोगों का फिजिकल हो जाएगा ना, जैसे फिजिकल हो जाने के बाद में आप लोगों का जब पीईटी टेस्ट कंप्लीट करा लिया जाएगा रेलवे के द्वारा, तो फिजिकल के बाद में आप लोगों की जो लिस्ट आएगी ना, ये रोल नंबर लिख रहे हैं, ये रोल नंबर लिख रहे हैं ना, ये वाले रोल नंबर, ये रोल नंबर, ये लिस्ट कब आएगी आप लोगों की, जब आप लोगों का फिजिकल हो जाएगा। फिजिकल फिजिकल होने के बाद में जब डीवी और मेडिकल की लिस्ट आएगी तो इसमें जितने बच्चे होते हैं टोटल टोटल कितने बच्चे होते हैं उसमें वैकेंसी के उतने ही बच्चे लिए जाते हैं। कहने का मतलब है जितनी वैकेंसी आप लोगों का होती है, जैसे दिल्ली में कितनी वैकेंसी है, दिल्ली में यहाँ पे आप लोगों का दिल्ली में तेरह हज़ार तेरह हज़ार के प्लस समथिंग इतनी वैकेंसी है। जब डीवी के लिए बुलाया जाएगा आप लोगों को यहाँ पे डीवी और मेडिकल में जब शॉर्ट लिस्टेड आएगी इस तरह से रोल नंबर की, जब आप लोगों का वन रेशो वन रेशो के अंदर बुलाएंगे, यानी जितनी वैकेंसी उतने बच्चों को बुलाएंगे, तो यहाँ पे वेटिंग लिस्ट का प्रावधान क्या है, यानी दिल्ली में अगर कोई बच्चा यहाँ पे सिलेक्शन से रह जाता है तो वेटिंग लिस्ट यहाँ पे रेलवे के अंतर्गत होती नहीं है। वेटिंग लिस्ट अगर देखा जाए ना तो रेलवे के अंतर्गत वेटिंग लिस्ट तो होती नहीं है यहाँ पे।
रेलवे के अंतर्गत वेटिंग लिस्ट नहीं होती, पर ये डायरेक्ट डायरेक्टली रूप से तो वेटिंग लिस्ट नहीं होती, पर इनडायरेक्टली रूप से आप लोगों के यहाँ पे रेलवे डिपार्टमेंट में आप लोगों का वैकेंसी में यहाँ पे वेटिंग लिस्ट होती है। और वेटिंग लिस्ट कैसे होती है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे जो बुलाया जाता है ना बच्चों को, यहाँ पे जब बच्चे इनको कंप्लीट नहीं मिल पाते हैं ना, बच्चे इनको जैसे कंप्लीट नहीं मिल पाए बच्चे, तो ये first DV, second DV, third DV, इस तरह से ये कई सारे बच्चों को बुलाते हैं। और यहाँ पे जो कम नंबर आए ना, जिसके कम नंबर आए, जिसके भी ये जिसके कम नंबर आए, जिसे चालीस पैंतालीस नंबर आए, तो वो भी बच्चे का यहाँ पे सिलेक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि इस तरह से, क्योंकि लगातार चलते रहते हैं। अभी एक जोन है जिसमें क्या चल रहा है, अभी एक जोन है जिसमें 2018 का दोस्तों, 2018 का अभी जो ग्रुप डी का भर्ती था ना 2018 का, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, उसमें ट्वेल्थ लेवल का, ट्वेल्थ जैसे first DV, second DV, third DV होता है ना, इसे ट्वेल्थ यानी बारहवीं बार डीवी मेडिकल हो रहा है। और कट ऑफ को डाउन करके ये कट ऑफ को डाउन करके और कई सारे बच्चों को बुलाते हैं। जो भी वेकेंट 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 पोस्ट होती है आप लोगों के यहाँ पे, उसको खाली नहीं छोड़ सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो में आखिरकार आप लोगों को यहाँ पे रैंक आईक्यू में किस तरह से डाटा देखना है, सारा कुछ देखने को मिलेगा। तो सब कुछ बच्चों यहाँ पे, बच्चों क्या बोलूँ मैं आप लोगों को यहाँ पे, आप तो मुझसे बड़े भी होंगे, जो भी मेरे भाई है या सिस्टर हैं, इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो को बनाने के लिए आप सब लोगों को पता लग पा रहा होगा मैंने कितनी मेहनत की है। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं ये वीडियो। तो दोस्तों क्या है, नई दिल्ली जोन आंसर की के बाद में कट ऑफ बताने वाला हूं। और जो कट ऑफ बताइए फिजिकल के लिए, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जो जिसके भी चालीस से सत, चालीस से लेके सत्तर के बीच में नंबर है, तो इस वीडियो को पूरा देखें, आप लोगों को पता लग जाएगा आप लोगों को क्या फ़ायदा होने वाला है। सबसे सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस वीडियो का, वो है आप लोगों का यहाँ पे रैंक आईक्यू से डाटा कैसे चेक करें, रैंक आईक्यू पर अपनी रैंक कैसे चेक करें। तो आओ रैंक आईक्यू पर अपना रैंक आईक्यू पर आप लोगों को किस तरह से डाटा चेक करना है। तो सबसे पहले क्या करना है आप लोगों को, यहाँ पे रैंक आईक्यू की ऑफिशियल वेबसाइट खोल लेनी है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक इस तरह से आप लोगों के सामने आ जाएगा रैंक आईक्यू का। जैसे आप लोगों के यहाँ पे लिंक आने के बाद में आप लोगों को क्या करना है, ये क्या क्या मांगता है लिंक आने के बाद में, ये आप लोगों का सबसे पहले तो एक ये मांगता है यहाँ पे रेस्पॉन्स यूआरएल मांगता है RRC ग्रुप डी का, वो कैसे बढ़ना है वो बता दूंगा अभी। और साथ ही यहाँ पे एक और चीज़ है, यहाँ पर आप लोगों का इसमें कैटेगरी क्या बढ़नी है, कैसे क्या कैसे बढ़नी है वो सब मैं बता दूंगा। सबसे पहले इसको आप लोगों को क्या करना है, रैंक आईक्यू के लिए सबसे पहले यूआरएल क्रिएट करना है। यूआरएल क्रिएट नहीं करते जब आप लोगों ने आंसर की देखी होगी ना दोस्तों, जब आप लोगों ने आंसर की देखी होगी, अपनी अपनी शिफ्ट के आंसर की देखी होगी, जैसे ये वाली है आप लोगों का, ये वाली है शिफ्ट लेवल वन, यहाँ पे ये वाली आंसर की है। तो इस आंसर की में आप लोगों को यहाँ पे जब ब्राउजर आप लोगों ने खोला होगा, जब गूगल क्रोम खोला होगा ना, गूगल क्रोम खोलने के बाद में इस तरह का आप लोगों के एक लिंक आएगा ऊपर, और इस लिंक को आप लोगों को क्या करना है, इस लिंक को कॉपी करने लेना है, इस तरह को कॉपी कर देना है। और कॉपी करने के बाद में आप लोगों को इस साइट के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। इस साइट के ऊपर इस साइट के ऊपर आप लोगों को यहाँ पे छोड़ देना है, इस लिंक को यहाँ पे छोड़ देना है। जैसे रेस्पॉन्स यूआरएल है, यहाँ पे इस लिंक को पेस्ट कर देना, पेस्ट कर देना। पेस्ट करने के बाद में दोस्तों क्या होगा, पेस्ट करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पे अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। जो भी आप लोगों की कैटेगरी है, चाहे फिर आप लोग जनरल से हो, फिर ईडब्ल्यूएस से हो, ओबीसी से हो या एससी से हो, आप लोगों को अपनी कैटेगरी चॉइस करनी है। उसके हिसाब से कैटेगरी चॉइस करने के बाद में आप लोगों को क्या करना है, अगर आप हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन हो या अप्रेंटिस से हो, कुछ भी हो, आप लोगों को यहाँ पे आप लोगों को अपने हिसाब से क्लिक कर लेना है। आप लोग किस कैटेगरी में आते हो, एक्स सर्विसमैन है तो एक्स सर्विसमैन क्लिक कर देना। उसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, अपना यहाँ पे जोन चुनना है। अब यहाँ पे टोटल सभी जोन दे रखे हैं आप लोगों के यहाँ पे, जो टोटल 16 आरआरसी है ना वो सारे यहाँ पे दे रखे हैं आप लोगों को यहाँ पे। तो आप लोग किससे हो, इलाहाबाद से हो, तो आप लोग किससे हो, आप लोग यहाँ पे मैं कट ऑफ किसी बता रहा हूँ, इसकी कट ऑफ बता रहा हूँ मैं यहाँ पे नॉर्दर्न रेलवे न्यू दिल्ली की कट ऑफ बता रहा हूँ। तो आप लोगों को इसके ऊपर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप लोग इसके ऊपर सेलेक्ट कर लेते हो, फिर आगे की क्या प्रोसेस करना है, आप लोगों को यहाँ पे एक छोटा सा पासवर्ड क्रिएट करना है। जो आप लोग पासवर्ड ऐसा क्रिएट करना है, आप लोगों ने नीचे लिख रखा है यहाँ पे, it is a required for safeguarding your data from the other. चार करेक्टर का कोई पासवर्ड के पासवर्ड लिख देना है यहाँ पे। पासवर्ड लिखने के बाद में आप लोगों को यहाँ पे जैसे आप लोग पासवर्ड लिखोगे यहाँ पे, तो नीचे आप लोगों को यहाँ पे एक ये वाला ऑप्शन आएगा सबमिट, और सबमिट का आएगा और लॉगिन का मतलब होता है अगर आप लोगों का पहले से ही यहाँ पे डाटा खुला हुआ है, पहले से आप लोगों ने रैंक आई के ऊपर डाटा रैंक दिख रहा है, तो आप लोग यहाँ से डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हो और ये सबमिट भी कर सकते हो, फिर आप लोग आराम से खोल पाओगे। तो यहाँ पे खोलने के बाद में आप लोगों को क्या होगा, यहाँ पे खोलने के बाद में आप सब लोगों के साथ में एक चीज़ होगी यहाँ पे कि जो रैंक आई क्यू है ना आप लोगों का, रैंक आई क्यू है ना, इस रैंक आई क्यू पे आप लोगों को अपने यहाँ पे मार्क्स कितने अटेम्प्ट किए, नंबर कितने आ रहे हैं और आप लोगों की रैंक कितनी आ रही है, सब कुछ यहाँ पे देख पाओगे। और ये भी पता लग जाएगा आप लोगों को यहाँ पे आप कितने बच्चों से आगे हो। तो रैंक आईक्यू के बारे में मैंने यहाँ पे बता दिया। अब सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है रैंक आईक्यू के बाद में आता है यहाँ पे, जैसे ही कल आंसर की आई थी यहाँ पे, आंसर की आप लोगों की कल एक बजे आ गई थी, उसके बाद में जो माहौल माहौल बना था आंसर की का वो आप लोग खुद देख सकते हो। यहाँ पे आंसर की का जो माहौल बना था दोस्तों देखने लायक बना था। कैसे कैसे एक बच्चा आज, कैसे एक बच्चा आज अस्सी वाला बच्चा आज देखो कितने पे आ गया, चालीस, पैंतालीस और पचास पे आ बेटा। आप लोग खुद देख लो अपनी आंखों से, खुद देख लो, देख पा रहे होगे ना, अब कैसे देख पा रहे होगे ये देखो। तो सारे सबूत लेकर आए आप लोगों के। तो Raveriya Boy ने जो मेहनत की है ना यार, कम से कम यार सपोर्ट करना Raveriya Boy की मेहनत को यार, जो भी हो यहाँ पे। पहले ही मैं भगवान का नाम लेके वीडियो बनाता हूँ क्योंकि हिम्मत नहीं पड़ती ना कटो बताने के लिए। तो Raveriya Boy के द्वारा यहाँ पे क्या किया गया था, आप लोगों को पोल क्रिएट किया गया था और यहाँ पे बोला गया था NR Delhi zone group D वालों कितना मार्क्स आ रहा है और प्लीज़ सच सच बोलो। तो जो भी बच्चे ने यहाँ पे प्यारे से यहाँ पे वोट दिया है वो मैं ये मानता हूँ यहाँ पे सच सच लड़के हैं इस चैनल के ऊपर जो भी वोट दे रहा है वहाँ पे। तो आइए कितने कितने दिए हैं, तो सबसे ज़्यादा जो मैक्सिमम मैक्सिमम जो नंबर निकल के आ रहे हैं दिल्ली से वो निकल के आ रहे हैं आप लोगों का अड़तीस परसेंट निकल के आ रहे हैं। और अड़तीस परसेंट जो निकल के आ रहा है आप लोग खुद देख सकते हो अड़तीस परसेंट, ये जो अड़तीस परसेंट आ रहा है ना अड़तीस परसेंट वोटिंग आई है और कितने नंबर पे आई है, पचास से पचास से साठ नंबर के बीच में आई है। तो आप लोग देख सकते हो किस तरह से यहाँ पे कट ऑफ आप लोगों का, और इतिहास में ये पहली बार होगा कि रेलवे का कट ऑफ यहाँ पे चालीस तक पैंतालीस तक भी आप लोगों को देखने को मिल सकता है किसी जोन में। अगर साउथ का जैसा कोई जोन है तो वहाँ पे कट ऑफ भी आप लोगों को बहुत कम देखने को मिल सकती है। तो ये हो गया आप लोगों का यहाँ पे सबसे ज़्यादा। और इसके बाद में जो बच्चे हैं अड़तीस परसेंट से जो बच्चे नीचे हैं वो आप लोगों के यहाँ पे हैं उनतीस परसेंट वाले हैं, उनतीस परसेंट वाले हैं जिनके साठ से लेके सत्तर के बीच में नंबर है। और सत्तर तो मैंने खे दिए यहाँ पे, साठ से लेके आप लोगों के यहाँ पे दो से तीन मार्क, दो से तीन मार्क्स ही ज़्यादा होंगे। बल्कि जो सत्तर से ऊपर है ना वो तो ये मान लो गिनो चुनो में से एक है, अपवाद मान लो उसको तो इन्हें तो बाकी तो आप लोगों का पचास से या पचास से साठ के बीच में ही आप लोगों का ओवरऑल यहाँ पे निकल के आ रहा है। तो यहाँ से हम लोग कट ऑफ का भी निर्धारण करें ना तो आराम से कट ऑफ के बारे में पता लगा सकते हैं। तो इसके बारे में अभी मैं फिजिकल की कट ऑफ बताऊंगा जब आप लोगों को बता दूंगा। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आप लोगों का जो दिल्ली है ना, दिल्ली वो आप लोगों का टफ जोन में आता है। अब टफ जोन में आता है तो यहाँ पे क्या होता है, टफ जोन में आता है तो इसकी कट ऑफ भी थोड़ी बहुत हाई देखने को मिलेगी। इसमें फॉर्म भी उन्नीस लाख के समथिंग लगे हैं। तो एक बार देख लेते हैं इसका जो एग्जाम चला था थर्ड शिफ्ट में इसका एग्जाम चला था और थर्ड फेज में इसका एग्जाम चला था। जब परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होता है तो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन किस तरह से होगा और कितना मार्क्स बढ़ेगा, आइए थोड़ा सा इसको समझते हैं। तो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन में दोस्तों क्या होगा, फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट। अब इसको आप लोगों को ध्यानपूर्वक समझना है। जैसे मान लो कोई बंदे ने एग्जाम दिया, ये जो फर्स्ट शिफ्ट है ना ये तो उसकी क्या आ गई, ईजी आ गई, और ये इसकी कैसी आ गई, ये आ गई यहाँ पर आप लोगों की मॉडरेट आ गई, और मॉडरेट आने के बाद में और ये आ गई आप लोगों की यहाँ पे टफ आ गई। अब ये कोई ए वाला बंदा है और ये आप लोगों का बी वाला बंदा है और ये वाला सी वाला बंदा है। ए वाले ने ये वाला एग्जाम दिया, बी वालों ने ये वाला एग्जाम दिया और सी वालों ने ये वाला एग्जाम दिया, सॉरी सॉरी बी वालों ने एग्जाम ये वाला दिया। तो फर्स्ट शिफ्ट यहाँ पे ईजी आई है, तो ए वाले का जब परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा तो इसका नंबर कम बढ़ेगा, क्योंकि इजी पेपर आए तो सब बच्चों ने यहाँ पे अटेम्प्ट करेंगे और अच्छे खासे मार्क्स लाएंगे, तो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन का इसका इतना फर्क नहीं पड़ेगा। सबसे ज़्यादा जो फर्क पड़ेगा परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन का वो टफ वाली शिफ्ट में पड़ेगा। अगर यहाँ पे किसी बंदे के चालीस भी आ रहे हैं तो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन जब होगा तो उसका आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। अब रही बात यहाँ पे परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन की कितने मार्क्स बढ़ेंगे, तो इसके बारे में मैंने क्या करा है, इसके बारे में अपने ही चैनल के ऊपर एक कम्युनिटी पोल डाला है जिसमें मैंने आप लोगों से पूछा है कि परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन में कितने मार्क्स बढ़ेंगे। उसके बाद में मैं आप लोगों को यहाँ पे जो कम्युनिटी पोस्ट से निकल के आएगा और उसके बाद में मैं एनालिसिस करके वो सब मैं आप लोगों के सामने रख दूंगा। तो ये हो गया आप लोगों के यहाँ पे परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन के बारे में। अब बात करेंगे यहाँ पे आप लोगों का दिल्ली में कितनी वैकेंसी है, दिल्ली में कितनी वैकेंसी है उसके बारे में बात करने से पहले आप लोग यहाँ पे ध्यानपूर्वक समझें। तो टोटल वैकेंसी दिल्ली के अंतर्गत तेरह हज़ार एक सौ तिरपन वैकेंसी है और ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। तो तिरपन हज़ार एक सौ तिरपन वो तिरपन हज़ार क्या, सॉरी दोस्तों, है ना, तेरह हज़ार तेरह हज़ार एक सौ तिरपन वैकेंसी है और टोटल फॉर्म लगे हैं यहाँ पे तो उन्नीस लाख उन्नीस लाख प्लस यहाँ पे फॉर्म लगे हैं, उन्नीस लाख तीन हज़ार सात सौ चौबीस फॉर्म लगे हैं। अटेंडेंस की बात करें तो अटेंडेंस यहाँ पे रही है, इनका थर्ड फेज में अटेंड थर्ड फेज में एग्जाम रहा था तो पैंतालीस से पैंतालीस से पचास परसेंट अटेंडेंस रही है। और यहाँ पे जो बच्चा एग्जाम दे रहा है एग्जाम दे रहा है तो कितने बच्चे यहाँ पे एग्जाम बैठा है, तो उन्नीस लाख में से उन्नीस लाख में से बच, कितने बच्चों ने एग्जाम दिए यहाँ पे, तो नौ लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ बासठ बच्चों ने यहाँ पे एग्जाम दिए। अब बात करें यहाँ पे फिजिकल के लिए यहाँ पे कितने बच्चों को शॉर्ट लिस्टेड करेगा रेलवे, तो कितने बच्चों को शॉर्ट लिस्टेड करेगा यहाँ पे, तो तेरह हज़ार एक सौ तिरपन तीन इंटू आप लोगों का उनतालीस हज़ार चार सौ उनतालीस हज़ार चार सौ उनसठ बच्चों को यहाँ पे पीईटी के लिए पास करेगा, फिजिकल के लिए पास करेगा। और देखा जाए तो एक सीट के ऊपर जो कंपटीशन है, एक सीट के ऊपर कंपटीशन कैसे निकालेंगे, तो नौ लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ बासठ बच्चे एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं, तो जो फिजिकल में तीन गुना को बुलाएगा उसका भाग दे देंगे, तो उनतालीस हज़ार चार सौ उनसठ का जब भाग देंगे इसमें, तो भाग देने के बाद में जो संख्या निकल के आएगी चौबीस, चौबीस वो संख्या है जहाँ पे ग्रुप डी की रेलवे में दिल्ली से एनआर से एनआर से यहाँ पे एक ग्रुप डी की सीट के लिए चौबीस बच्चा लड़ रहा है और इससे कम भी कंपटीशन हो जाता है। तो ये आप लोगों को यहाँ पे वैकेंसी के बारे में बताई और इसी के साथ में मैं आप लोगों को यहाँ पे फिजिकल की कट ऑफ, फिजिकल के लिए कट ऑफ बताने से पहले मैं यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि वेटिंग लिस्ट का किस तरह से यहाँ पे रेलवे प्रावधान करने वाला है। वेटिंग लिस्ट के बारे में थोड़ा बता बता देता हूँ मैं यहाँ पे। तो वेटिंग लिस्ट में क्या है दोस्तों, अब टोटल कितनी वैकेंसी आप लोगों का दिल्ली से देखा जाए ना, तो ये पहले ये देख लो, ये जैसे आप लोगों का फिजिकल हो जाएगा ना, फिजिकल होने के बाद में फिजिकल होने के बाद में आप लोगों का जैसे आप लोगों का फिजिकल हो जाएगा तो फिजिकल होने के बाद में इस तरह की लिस्ट आएगी जिसमें आप लोगों के रजिस्ट्रेशन नंबर होंगे और जो भी होंगे रोल नंबर होंगे जो भी होंगे यहाँ पे दिखा देगा। तो ये लिस्ट कब आएगी, जैसे आप लोगों का दिसंबर में कभी भी जो डेट है टेंटेटिव डेट है वो फिजिकल होने के बाद में आप लोगों के साथ में जो रेलवे करेगा वो रेलवे जैसे आप लोग फिजिकल में, अब जैसे मान लो फिजिकल दे फिजिकल दे के आ गए और फिजिकल दे के आने के बाद में आप लोगों को यहाँ पे रिजल्ट आएगा फिजिकल में। अगर आप लोग फिजिकल में यहाँ पे दोनों ही केस में क्वालिफाई हो जाते हो, एक तो वजन वाले वजन वाले में क्वालिफाई हो जाते हो और दूसरा आप लोग यहाँ पे रनिंग में क्वालिफाई हो जाते हो, तो यहाँ पे क्या करेगा आप लोगों का रेलवे आप लोगों को फर्स्ट डीवी में फर्स्ट डीवी में ही शॉर्ट लिस्टेड कर देगा। और आप लोगों ने जैसे ही फर्स्ट डीवी में शॉर्ट लिस्टेड कर देगा तो आप लोगों की यहाँ पे इस तरह से लिस्ट आएगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल के लिए लिस्ट आएगी। जैसे ये लिस्ट आएगी ना तो इसके अंतर्गत जो बच्चे सेलेक्ट किए जाएंगे वो जो टोटल वैकेंसी है आप लोगों को दिल्ली के अंतर्गत तेरह हज़ार एक सौ तिरपन बच्चों को यहाँ पे बुलाए जाएंगे। और ऐसा नहीं है कि तेरह हज़ार एक सौ तिरपन में से यहाँ पे आप लोगों को तेरह हज़ार तेरह हज़ार एक सौ तिरपन तिरपन की जगह चौवन बच्चों को बुलाया जाए, एक कैंडिडेट को भी ज़्यादा नहीं बुलाया जाएगा, जितनी सीट उतने ही बच्चों को बुलाएंगे। और ऐसे में यहाँ पे एक क्वेश्चन उठता है आप लोगों का, फिर वेटिंग लिस्ट का क्या होगा? वेटिंग लिस्ट रेलवे के कोई प्रावधान नहीं है, रेलवे ने वेटिंग लिस्ट को खारिज कर चुका है। पर वेटिंग लिस्ट अगर देखा जाए ना तो वेटिंग लिस्ट आप लोगों का डायरेक्ट डायरेक्ट रूप से तो नहीं है, पर सही से देखें तो इनडायरेक्ट रूप से आप लोगों को वेटिंग लिस्ट दिखाई देगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं, जैसे टोटल कितने नंबर हैं, टोटल ये मान लो, ये मान लेते हैं टोटल ये कितने नंबर हैं, तेरह हज़ार तेरह हज़ार तेरह हज़ार एक सौ तिरपन बच्चे हैं। तो तेरह हज़ार एक सौ तिरपन में जब आप लोगों के यहाँ पे डीवी प्लस मेडिकल होगा तो यहाँ पे डीवी और मेडिकल होने के बाद में क्या होगा, आप लोगों को यहाँ पे कुछ बच्चे ऐसे होंगे मेडिकल में फेल कर जाएंगे, कुछ बच्चे ऐसे होंगे इस नौकरी को नहीं लेंगे, वो एनटीपीसी में सेलेक्ट हो जाएंगे। तो इसमें क्या होगा दोस्तों, आप सब लोगों के साथ में जो भी बच्चे यहाँ पे डीवी में सक्सेसफुल नहीं होगा या अनसक्सेसफुल हो जाएगा तो क्या करेगा रेलवे यहाँ पे जो कट ऑफ को एक रेलवे क्या करता है यहाँ पे रेलवे कट ऑफ को डाउन कर देता है। कट ऑफ को कट ऑफ को डाउन करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पे दूसरी सेकंड डीवी जारी करता है, थर्ड डीवी जारी करता है, फोर्थ डीवी जारी करता है। और देखा जाए ना तो ये एक वेटिंग लिस्ट ही है जिसमें बच्चों को यहाँ पे कट ऑफ को डाउन करके और बच्चों को बुलाया जाता है डीवी मेडिकल के। अगर ये बच्चे छट जाते हैं तो फिर फोर्थ डीवी कर देता है, थर्ड डीवी कर देता है। इस तरह से जब तक करता रहेगा रेलवे तब तक कि वो पोस्ट जब तक पूरी फुलफिल नहीं कर ली जाएगी तब तक ये करता रहता है। तो वेटिंग लिस्ट के बारे में ये सारा का सारा कन्फ्यूजन मैंने आप लोगों को क्लियर कर दिया है। अब देख लेते हैं आप लोगों के यहाँ पे फिजिकल के लिए जो कट ऑफ रहने वाली है वो देख लेते हैं आप लोगों को यहाँ पे। तो लास्ट एंड फाइनल आप लोगों का पॉइंट है वो यहाँ पे पॉइंट है कि आखिरकार फिजिकल के लिए जो कट ऑफ रहेगी वो क्या रहेगी। तो आइए दोस्तों फिजिकल के लिए कट ऑफ देख लेते हैं। तो railway group D परीक्षा 2022 के बारे में फिजिकल के लिए कट ऑफ देखते हैं। सबसे पहले जनरल के लिए देख लेते हैं यहाँ पे। तो जनरल में आप लोग अगर दिल्ली से आ रहे हो, एनआर से आ रहे हो, दिल्ली से आप, आप लोग आ रहे हो, अगर आप लोगों के यहाँ पे जनरल कैटेगरी हो, आप लोगों के यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए बता रहा हूँ, यहाँ पे जनरल कैटेगरी से आप लोग यहाँ पे अगर आप लोगों के यहाँ पे साठ, साठ नंबर भी आ रहे हैं, साठ नंबर भी आ रहे हैं तो आप लोग फिजिकल के लिए तैयारी कर दो स्टार्ट। अगर ओबीसी कैटेगरी हो, ओबीसी कैटेगरी में अगर आप लोगों के यहाँ पे सत्तावन नंबर आ रहे हैं तब भी आप लोग फिजिकल के लिए तैयारी करना स्टार्ट कर दो। और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हो आप लोगों के यहाँ पे, और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी और चौवन नंबर आ रहे हैं तो फिजिकल के लिए तैयारी करना स्टार्ट कर दो यहाँ पर। और एससी कैटेगरी हो आप लोग यहाँ पे अगर इक्यावन नंबर आ रहे हैं तो फिजिकल की तैयारी करना स्टार्ट कर दो। और यहाँ पे आप लोगों का अड़तालीस नंबर आ रहा है तो आप लोग यहाँ पे फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दो। तो जनरल की जो कट ऑफ जा सकती है वो साठ जाएगी और इससे ऊपर तो कतई नहीं जा सकती, इससे नीचे ही आएगी आप लोगों के यहाँ पे। जनरल की कट ऑफ यहाँ पे साठ के समथिंग, ओबीसी की यहाँ पे सत्तावन के समथिंग और ईडब्ल्यूएस की यहाँ पे चौवन और एससी के लिए यहाँ पे इक्यावन और एसटी के लिए यहाँ पे अड़तालीस। तो ये जो कट ऑफ बताइए मैंने आप लोगों को, ये फिजिकल के लिए कट ऑफ है, फिजिकल के लिए कट ऑफ है। अगर दोस्तों बात करें यहाँ पे कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो कमजोर होंगे, जिनके नंबर इतने नहीं आ रहे होंगे, किसी के यहाँ पे अट्ठावन आ रहे होंगे, किसी के यहाँ पे चौवन आ रहे होंगे, किसी के यहाँ पे आप लोगों के पचास आ रहे होंगे, किसी के इस कैटेगरी में यहाँ पे आप लोगों के अड़तालीस आ रहे होंगे, किसी के यहाँ पे पैंतालीस आ रहे होंगे। तो आप लोग भी चिंता मत करो, आप लोगों के फिजिकल में भी मैक्सिमम चांस है आप लोगों के यहाँ पे रेलवे आप लोगों को यहाँ पे तीन गुने में पास कर देगा। बाकी आप लोग छट सकते हो जब डीवी और मेडिकल होगा, जब ये वाले नंबर तो यहाँ पे सिलेक्शन होने का मुश्किल होगा, पर इनका तो यहाँ पे लास्ट एंड फाइनल जो फाइनल कट ऑफ भी होगी वो यहाँ पे हो जाएगी। तो फाइनल कट ऑफ के लिए बता रहा हूँ मैं आप लोगों को यहाँ पे।
लगभग लगभग आप लोगों को यहाँ पे इतना फिजिकल है, इतना नंबर आ रहा है तो आप लोग फाइनल कट ऑफ को भी क्वालिफाई कर जाओगे, क्योंकि फाइनल कट ऑफ जो इंक्रीज होगी आप लोगों की दो से तीन नंबर ज़्यादा इंक्रीज होगी, इससे ज़्यादा इंक्रीज नहीं हो सकती है। तो ये जो वीडियो रहा ये इसके बारे में मैंने आप लोगों को फिजिकल के बारे में बता दिया, वैकेंसी के बारे में बता दिया और परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा उसके बारे में बता दिया। साथ ही जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला है वो यही फॉर्मूला आप लोगों को यहाँ पे ये क्या करता है, आप लोगों को यहाँ पे जितने बच्चे बैठ रहे हैं आप लोगों की शिफ्ट में उतने बच्चों को नीचे रख दो और जितने आप लोगों की जितने बच्चे आप लोगों के बैठे, आप लोगों के एग्जाम में सौ बच्चे बैठे तो सौ बच्चे नीचे रख दो। उसके बाद में क्या करना है आप लोगों को, आपको ये देखना है अपने कि आप लोग कितने बच्चों से आगे हो। अगर आप लोग सत्तर बच्चों से आगे हो तो सत्तर लिख दो और ऊपर परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन निकालने के लिए आप लोग क्या कर दो, सौ से सौ कट जाएगा और यहाँ पे परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन आ जाएगा तो सत्तर परसेंटाइल बन जाएगी। यानी कि कुल मिलाकर यह है रेलवे का पूरा का पूरा जो फॉर्मूला है परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन यही होने वाला है। Number of the candidate appeared in the shift, जो बच्चे आप लोगों के आपकी शिफ्ट में बच्चे हुए हैं with the raw score equal to less than, या तो आप लोगों के सत्तर से नीचे वाले नंबर को देखना है आप लोगों को, या सत्तर के बराबर वाले को नंबर को देखना है और उससे नीचे आप लोगों को बटे में जितने बच्चे शिफ्ट में फर्स्ट में आ रहे हैं उसको मल्टीप्लाई कर देना है सौ से, और इस तरह से आप लोगों का परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन निकल के आ जाएगा। तो ये वीडियो कैसा लगा, जो भी मेरा भाई दिल्ली से देख रहा है, ये मैंने कट ऑफ बता दी फाइनल, और आई होप यहाँ पे इस वीडियो से आप लोग समझ पाए होंगे और जो भी कुछ मैंने यहाँ पे आप लोगों को सही तरीके से बताने की कोशिश करी है, अगर कोई गलती हो जाए तो माफ़ कर देना। अब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताओ आप लोग यहाँ पे आपकी कैटेगरी क्या है, आपकी कैटेगरी क्या है और आपके परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर आ रहे हैं और परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन क्या आप लोगों के रो स्कोर कितना है। एक तो कैटेगरी बता दो आप लोगों की एस सी है या ओ बी सी डब्ल्यू एस है, कैसी कैटेगरी है, यानी कि कैटेगरी बताओ और आप लोगों को कैटेगरी बताने के बाद में एक और क्या होता है आप लोगों का कैटेगरी बताओ और आप लोगों के रो स्कोर बताओ और रो स्कोर बताओ, तो कैटेगरी रो स्कोर आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़ देना। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों को बताने की कोशिश करी। मिलते हैं जल्दी अगले नेक्स्ट एंड फ्रेश वीडियो के साथ।